हेलो एब्रीबन देसे राहू दोस्तो अगर वीडियो अच्छा लेगे तो लाइक करने मत भूलेगा और जितना हो सेके शेयर किजेगा ताकि इस वीडियो के बेनेफिट आपके सासत आपके दोस्त की लेजगे दोस्तो हमारे दो गुरूप हैं टेलिग्राम एंड फेस्बुक इन दोनों गुरूप का लिंक हमारे डिस्कुर्शन बॉक्स से मिल जाएगा तो अब वहां हमारे गुरूप से जोड़ सकते हो जैसा कि दोस्तो लोग स्रीशी फिर बीपीसी पीटी के स्रीश को चला रहे हैं तो देखते हैं आज हमारा 30 सेटप कुश्य में क्या मिलता है तो पहरा कुश्य दोस्तो नएया पॉस्ट आपिस एक्ट 1954 किस ने पारिद किया था तो दोस्तो आपको जल्दी बतारे इसका राइट अपसन क्या होगा दोस्तो इसका राइट पसन होता हमारा डी नमबर होजी ने पारिद किया था अगला कोश्य दोस्तो क्या है विट रचा पसन मार्च 1878 में किस ने पारिद किया तो दोस्तो इसका राइट पसन हमारा हो जाता है वी नमबर लॉड लिटन ने अगला कोश्य दोस्तो रचालिन हिन्यान गुपाई इससत है तो अंन्य najbardziej कहां इसत तो इसका राट अपसन उता हमारा बीवन राजगिरी पहाड़ी पर इसी था है अगला कुश्ण देखे दोस्तों मौरेकाल में सास्किय भुमी और क्रिसी व्यवस्था के प्रबंध के लिए एक व्यक्ति सीता अध्यच किन्युक्ति के जाते थी वह कौन था तो दोस्तों इसका राट अपसन नमारा हो जाता है बी नमबर राजगिय करमचारी तो जो सीता अध्यच होते थे वो राजगिर करमचारी के रूप में काम कर दे थे अलग कुश्ण देखे दोस्तों असोक ने धर्म निती के प्राचार्य दंब महामात्र के निक्ति की आंतिर गुरूप से स्वतंद्र पड़ोसी राजियों में इस उद्देश के लिए निक्त अधिकारी जाने जाते थे तो दोसों इन्हें किस नाम से जाना जाता था वो बताना आपको तो इसका राइट अपसन हमारा होता है ए नमबर धंब महामात्र अगला कुश्चन देखे तिरतिय बहुत संगेती के अध्यच अस्तवीर मोगली पुत्र जिसने एक पुस्तक लिखा जिसका सिर्षक था तो दोस्तों क्या सिर्षक था उस पुस्तक के नाम के बारें के बताना है तो दोस्तों इसका राइट अपसन होता है हमारा कथा पत थू तो इसका राइट अपसन हमारा हो जाता है डी नमबर अगला कुश्चन देखे दोस्तों बिहार में रोहतास के किले का निर्मान किसने करवाय था तो दोस्तों इसका राइट अपसन हमारा हो जाता है सी वेकंडियन डेलेवे जղडती है, तो किस को गिस को जबती है दोस्टों, तो इसका जो right option हमारा होगा, वोह अगा A number Moscow और bloody12 को, Moscow और bloody12 को Trans-siberian डेलेवे जोडती है. नेक्स्ट देखते हैं दोसो, Port of Prince संबंदित है, Port of Prince संबंदित है, तो ये किसे समध्यत है दोस्तों तो दोस्तों ये समध्यत है हमारा हैती से दोस्तों ध्यान रखेगा हैती एक नौर्थ अमेरिका महादेश में एक कंट्री है तो दोस्तों याद रखेगा हैती एक देश है जो हमारे नौर्थ अमेरिका महादेश में पाए जाते हैं अगला वो क्या समाहित करता है? तो दोस्तो ए नंबर हमारा होता है सही. उर्जा को समाहित करता है. Next question देखें कि दोस्तो क्या है? भारत में सरवाधिक लोह आईस के भंडार रखने वाला राजियों का सही क्रम क्या है? तो दोस्तो सबसे ज्यादा किसमे है, फिर कम किसमे है, फिर कम किसमे है, तो इस प्रगास से आपको सही करम बताने है, तो सही करम कौन सा है, जिसमें लौ आइस के भंडार पड़े है, आरेन ओर के भंडार है, तो दोस्तों इसका रैट बसन हो मारा हो जाता है, बीवन, जारखेंड, फिर ओडिस कनाठक और छस्टिसगाड नेक्स देखते हैं थे ऐसे नंबर हारी मीमी कघा मतना ।ul भारत में रुवराय कारखाना अस्तापित हुआ था तो कहां वात दोसरों बताई इसके बारे में क्या होगा साय आटवर सर्मारा तो दोसरों इसका आटवर सर्मारा हो जाता है 1906 यानि 1906 में भार्थ में पहली बार औरवरक फटिलाजनस का जो एक फैक्ट्री है वो सापित किया गया था Next question देखें दोसरों क्या है 10 degree channel मध में अवस्तित है तो 10 degree channel किसके between में अवस्तित है किसके मीड में है तो दोस्तों इसका right up से हमारा हो जाता है B1 अंडमार और निकोबार के उत्री और दचिनी दीपों के बीच 10 degree channel मध में अवस्तित है तो किसका मंद्य होगा वो अंडमान और निकोबार के उतरी अनि नौर्थ और दर्चिन जो आइजलेन है उनके बीच यह वसीत है 10 जिगरी चैनल नेक्स्ट देखे दोसों क्या है हमारा रावत भाटा उर्जा प्लांट समधित है तो रावत भाटा उर्जा प्लांट किस से समधित है दोसों इसका राटोसन क्या होगा तो दोसों इसका राटोसन हमारा हो जाता है एल नमबर अनू उर्जा अनू उर्जा से रावत भाटा उर्जा प्लांट समधित है नेक्स्ट कुश्य देखे दोसों क्या है निम्न में से कौन महानदी के साहिक नदी नहीं है तो दोस्तों महानदी के साहिक नदी कौन नहीं है उसके बार में को बताना है तो इसका रैटर से महार हो जाता है हस्देव सी नमबर सी नमबर आनि हस्देव महानदी के साहिक नदी नहीं है अगला कुश्चिन देखे दोस्तों सिमलीपाल जयविक जयव सरनचित छेत्र इस्तित है सिमलीपाल जयव बाई रिजर्ब जो एरिया है वो कहाँ पर सिचुटेट है उसके बारे में को बताना है तो दोस्तों के इसका राइट अप्सन क्या होगा इसका राइट अप्सन हमारा हो जाता है ए नमबर ओडिसा में अवस्तित है यह सिमलीपाल बाई रिजर्ब जो छेत्र है वो ओडिसा में इस्तित है नेक्स कोश्चिन देखे दोस्तों बिहार में सवाना वनस्पती पाए जाती है बिहार में सवाना वनिस्पती पाई जाती है तो ये वनिस्पती कहाँ पाई जाएगी तो दोस्तो इसके बारे में जो राइट आपसे हमारा हो जाता है वो है D number यानि पस्चिमी चंपारण में नेक्स्ट कुश्चन देखें दोस्तो क्या है 14 अग्रेसर वानिचे बैंक का कब राष्टिकरन किया गया तो दोस्तो 14 बैंक को एक साथ में ने स्लाइस किये गये थे तो वो कब किया गया था तो दोस्तो इसका राइट आपसे हमारा हो जाता है 969 ये नंबर इसका राइट आपसे होता है नेक्स कोशिण देखें दोस्तो क्या है सोर्ण अंकुस कानून किस ने दिया था सोर्ण अंकुस कानून किस ने दिया था तो दोस्तो इसका राइट आपसेन क्या होगा हमारा बताईए तो दोस्तो इसका राइट आपसेन हमारा हो जाता है यानि डॉक्टर मनमोन सिंग ने सरण अंकुस कानून दिया था नेक्स देखते हैं क्या है मारा कुशिन बिहार राज सु परसिद है तो दोस्तों बिहार राज है या आप लोग सभी को पता होना चाहिए किसलिए परसिद है तो दोस्तों देखें जैसे कि धोखा लिखा हुआ है जादा खर्श करना लोभी परजा सरलता तो दोस्तों हम सभी बिहारी लोग है तो बिहार लोग के बारे में बहतर जानकरी होनी चाहिए तो यह किस लिए परसिद है उसके बारे में बताना आपको तो दोस्तों इसका जिवाटर सम्मारा हो जाते है वो है डी निमबर सरलत तो दोसो इसका रैटर सुन हमारा हो जाता है ए नमबर 1930 को यारी 1930 को लॉर्ड इरिविन ने सरदा कारण को पास किया था नेक्स्ट कुशन देखें दोसो क्या है स्वामी वेकानन्द को रास्ट्री आंदुलन का अध्यात्मिक पिता रास्ट्री आंदुलन का अध्यात्मिक पिता कहकर किसने सम्मुद्ध किया था तो दोसो इसका रैटर अप्सन क्या हो जाएंगा हमारे इसका राइट अप्सन होता है हमारा डी नमबर सुभास संद्र वोस नेक्स्ट कुशन देखें दोसो क्या है भारच छोड़ो आंदुलन के दौरान पहली समरांतर सरकार कहा बनी तो दोसो इसका रैटर अप्सन क्या होगे उससे बताना आपको तो दोसो इसका रैटर अप्सन हमारा हो जाता है एन नमबर बलिया आनि बलिया में बार छोड़ो अंदुलन के दौरान पहली बार समनांतर आनि पैलर गौर्मेंट बनी थी समनांतर दोस्तों जिसको पैलर कहते है पैलर नेस्ट कुश्चे देखें दोस्तों क्या है 1930 में पटना सौधेसी लीग के अधरसा किस ने की दोस्तों 1930 में पटना सौधेसी लीग के अधरसा करने वाले जो बैक्ती थे वो थे सर अली इमाम तो सर अली इमाम ने 1930 में पटना सौधेसी लीग के अधरसा की थी नेस्ट कुश्चे देखें के दोस्तों क्या हमारा बिहार में पहली बार राज जी का आर्थिक सर्वेचन किसनी परसुत किया एकनॉमिक सर्वे किसनी परसुत किया था बिहार राज में पहली बार तो दोस्तों इसका राट्रो सर्मार हो जाता है बी नमबर सुसिल मोदी ने सुसिल मोधी में बिहार में पहली बार राज जी का और सरवेशन को प्रसुत किया था नेक्स्ट कुछें देखें rappersau किस खेल से जुड़े हैं ऊसके बारे मताना आपको स्रेजन घोटाला किस राज से संबन्दीत है ओसके बारे मताना आपको तो दोस्तों ये इसका right option नमारा हो जाता है A number बिहार स्रिजन गोटाला दोस्तों जो एक NGO था NGO अभी भी है NGO कुछ government officer चारे मिल करके एक गोटाला का निर्मान हुआ था और उसी गोटाला में कई सारे नेता, कई सारे सरकारी कमचारी लोग सामिल हुए थे और वो गोटाला का एक अंचाम दिया हुए था तो ये गोटाला दोस्तों हमारे बिहार में हुए थे तो स्रिजन गोटाला का संबन अगर दिखाए जाक किस राज से है तो वो हैं बिहार next question देखे दोस्तों क्या है बिहार में रेसम उत्पादन से संबनित असर सोरी तसर होगा दोस्तों तसर और रेसम की एकाईयां सित है तसर और रेसम की एकाईयां दोस्तों इस सित है वो क्या होगा इसका राइट अपसन तो इसका राइट अपसन क्या होगा बताए दोस्तों दोस्तो इसका राट वसन हो जाता है हमारा ए नमबर भागलपूर नेक्स्ट कोश्चन लेखते हैं दोस्तो और लास्ट कोश्चन हमारा आज का बिहार में स्रवाधिक सिचाएं का साधन निम्न में से कौन है तो बिहार में स्रवाधिक सिचाय का साधन निम्न में कौन है इसके बारे में बताने है दोस्तों तो दोस्तों इसका जो राइट अब रहता है वो है ए नमबर नहर दोस्तों यहाँ याद रखीगा यह नहर है तो दोस्तों यह रहा हमारा 30 set of questions आज का तो जो लोग दोस्तों अभी तक topic को cover नहीं कर पाए है अब टाइम बहुत कम है तो जितना चल्दी हो से कि topic को cover करते चलिए तो जो भी हमारे पार्ट बजए है उस पार्ट को लेके cover करके collection करके हम पर से नहीं question set के साथ present होते है next day तो thanks for watching दोस्तों